Hello friends, welcome to the Exam Hacker YouTube channel. दोस्तों, हम लोग issues related to environmental pollution को डिस्कस कर चुके हैं। उसमें हम लोगों ने atmospheric pollution, water pollution, soil pollution तीनों को हम लोग डिस्कस कर लिए हैं। उसके बाद दोस्तों, उसके बाद जो हमारी टॉपिक आती है वो है changes in pattern of land usage. ये जो टॉपिक है दोस्तों, changes in pattern of land usage, इसको हम लोग बहुत ही पहले डिस्कस कर चुके थे Geography of India में। तो सिंपली मैं ये वाला जो वीडियो है इसको मैं प्लेलिस्ट में, अभी के प्लेलिस्ट में मैं ऐड कर दूंगा। तो वहाँ पे जाके आप पिछले वीडियो में, इस वीडियो से पिछले वीडियो में आपको ये टॉपिक आपको मिल जाएगा, वहाँ पे आप इसको फिर से वॉच कर सकते हैं। दोस्तों उसके बाद यूपीएससी सिलेबस अकॉर्डिंग जो हमारी टॉपिक है principles of environmental impact assessment and environmental management. तो यहाँ पे ई आई ए को डिस्कस करने वाले हैं, Environmental impact assessment को डिस्कस करने वाले हैं। तो दोस्तों यहाँ पे पहले डेफिनेशन देख लेते हैं, फिर हम लोग देखेंगे कैसे हमारी ये थॉट इवॉल्व हुई। तो देखो, यूएनडीपी के अकॉर्डिंग डेफिनेशन आप देखोगे तो ई आई ए एक टूल है जिसके थ्रू कोई भी डेवलपमेंट प्रोजेक्ट होता है उसको डिसीजन लेने से पहले, यानी कि डेवलपमेंट प्रोजेक्ट को हम इम्प्लीमेंट करेंगे कि नहीं करेंगे उससे पहले ही हम असेसमेंट कर लेते हैं कि जो प्रोजेक्ट है हमारी इन्वायरमेंट पर क्या इफेक्ट करेगी, पॉजिटिव नेगेटिव दोनों ही, हमारे इकोनॉमी पे क्या इफेक्ट करेगी, हमारी सोसाइटी पे क्या इफेक्ट करेगी, इन तीनों पे इफेक्ट का असेसमेंट डिसीजन लेने से पहले ही हम कर लेते हैं। ऐसे टूल को बोलते हैं Environmental impact assessment. ठीक है, तो Environmental assessment, impact assessment एक टूल है एज पर यूएनडीपी। डिसीजन लेने से पहले इन्वायरमेंट पर प्रोजेक्ट का क्या इफेक्ट होगा और इकोनॉमी पे क्या होगा, सोसाइटी पे क्या होगा, सब कुछ पहले ही असेसमेंट कर लेते हैं, इसी को बोलते हैं Environment impact assessment. देखो ई आई से पहले, यानी कि आप देखोगे तो पहले, पहले का मतलब है 1968 में आप देखोगे एक रिपोर्ट आई थी पॉपुलेशन बम, ठीक है। फिर 1970 के आसपास आप देखोगे तो लिमिट टू ग्रोथ भी रिपोर्ट आई थी। इन दोनों रिपोर्ट ने पूरे जो डेवलपमेंट की स्ट्रेटजी थी उसको हिला के रख दिया और आप बोल सकते हो इसके बाद जो भी डेवलपमेंट प्रोजेक्ट आने लगे हैं उसमें इन्वायरमेंटल पे भी ज़्यादा ध्यान दिया जाने लगा। इससे पहले कोई भी प्रोजेक्ट हो, चाहे इंडिया में किसी प्लांट की सेटअप करना हो या कोई भी डैम बनाना हो, उसमें आपको इन्वायरमेंट को उतनी ज़्यादा कंसिडर नहीं किया जाता था। लेकिन जब से ये रिपोर्ट आई है ग्लोबल लेवल पे तो इंडिया में भी इस पर फिर इन्वायरमेंट को भी कंसिडर किया जाने लगा और कोई भी प्रोजेक्ट लाने से पहले यहाँ पे इन्वायरमेंटल के क्या इफेक्ट करेगा, इम्पैक्ट करेगा, उसको भी एनालिसिस किया जाने लगा। तो 1968 से पहले सारे जो डेवलपमेंट प्रोजेक्ट थे वो इन्वायरमेंट पे असेसमेंट नहीं करते थे कि इन्वायरमेंट क्या इफेक्ट करेगा। इसकी वजह से जो हमारी डेवलपमेंट हो रही थी अनसस्टेनेबल हो रही थी और इन्वायरमेंट पर बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट पड़ रहा था। लेकिन 1970 के बाद हमारे ग्लोबल लेवल पे इन्वायरमेंट को कंसीडर किया जाने लगा किसी भी डेवलपमेंट प्रोजेक्ट लाने से पहले। तो यहाँ पे इन्वायरमेंटल जो इम्पैक्ट असेसमेंट है, ऐसा नहीं है कि इंडिया में इसको इम्प्लीमेंट किया गया, सबसे पहले यूएसए में इम्प्लीमेंट किया गया और बाद में अदर कंट्रीज में भी इम्प्लीमेंट किया गया Environmental impact assessment को। इंडिया में बात करें दोस्तों तो इंडिया में 1970 के आसपास आप देखोगे तो यहाँ पे जो रिवर रिवर वैली जो प्रोजेक्ट थे उसको इम्प्लीमेंट करने से पहले इन्वायरमेंट पे क्या इफेक्ट करेगा उसको असेसमेंट किया जाता था, लेकिन बाद में यहाँ पे इसको मैंडेटरी कर दिया गया Environmental impact assessment को। ठीक है, तो अभी के अभी तक हम लोग देखें दोस्तों ईआईए का डेफिनेशन, जैसा कि यूएनडीपी में देखे थे Environmental impact assessment एक टूल होता है जो आइडेंटिफाई करना करता है कोई भी डेवलपमेंट प्रोजेक्ट होती है उसका इन्वायरमेंट पर क्या इफेक्ट होगा, सोसाइटी पे क्या इफेक्ट होगा, इकोनॉमी पे क्या इफेक्ट होगा, prior prior to project decision making. और इसका डेवलपमेंट 1970 के बाद आपको देखने को मिलता है। इसकी मेन प्रिंसिपल की बात करें कि Environmental impact assessment क्यों की जाती है, तो आप देखोगे कि जो डेवलपमेंट हम करते हैं और इन्वायरमेंट पे जो हार्म पहुंचता है वो हार्म हमारे इनरिवर्सिबल होता है, इनरिवर्सिबल होता है। जो हार्म हम कर दिए हैं उसको रिवर्स नहीं कर पाते थे, ठीक है, या उसको रिवर्स यदि करना हो तो बहुत ज़्यादा टाइम लेता है। इन्वायरमेंटल जो इम्पैक्ट होता है उस उसके रिवर्स करने में बहुत ज़्यादा टाइम होता था। तो क्यों ना हम इन्वायरमेंटल को हार्म पहुँचाए ही ना, क्योंकि जो भी एक्टिविटीज़ करेंगे उसका रिवर्स हमारा इन्वायरमेंट पे नहीं कर सकते या रिवर्स करने में फिर से उसी पोजीशन लाने में बहुत ज़्यादा टाइम लग जाएगा। तो क्यों ना हम इन्वायरमेंटल को हार्म पहुंचाए ही ना, इसी प्रिंसिपल को ध्यान रख रखते हुए Environmental impact assessment की जाती है। तो Environmental impact assessment का मेन प्रिंसिपल क्या हो, इन्वायरमेंटल को इन्वायरमेंट इन्वायर सॉरी इन्वायरमेंट को हार्म पहुंचाए ही ना, ठीक है, और उसके जो डेवलपमेंट है उसके जो इम्पैक्ट है वो नेगेटिव इम्पैक्ट हो ही ना इन्वायरमेंट पर। जैसे आप एग्जांपल दे सकते हो ऑयल स्पिल का।
तो ऑयल स्पिल में जो एक्वेटिक जो ऑर्गेनिज्म है, जनरली मैरिन जो एक्वेटिक सिस्टम होती है उसमें जो हार्म पहुंचाता है उसको हम रिवर्स नहीं कर सकते हैं। जो वहाँ पे एक्वेटिक जो एनिमल की डेथ होती है या प्लांट की डेथ होती है उसको हम रिवर्स नहीं कर सकते हैं। या मान लो बायोडाइवर्सिटी लॉस हुआ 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 है, चाहे लैंड की फ्रेगमेंटेशन से या इंडस्ट्रीज की कोई सेटअप हुआ है, बायोडाइवर्सिटी लॉस को आप क्या रिवर्स कर सकते हो? फिर से वहाँ पे आ, जो बायोडाइवर्सिटी पहले थी वो लाया जा सकता है? ऐसा नहीं है, नहीं लाया जा सकता है। या मान लो कोई इंडस्ट्री सेटअप किए हो कल किसी ट्राइबल पॉपुलेशन के एरिया में, तो ट्राइबल पे जो कल्चरल इम्पैक्ट पहुंचेंगे, वहाँ की जो कल्चर उनकी जो पहले से बेकार हो जाएगी या चेंजेस हो जाएंगे, क्या इसको फिर से पहले जैसा कल्चर वहाँ पर ला सकते हैं? ऐसा नहीं ला सकते हैं। तो आप यहाँ पे देख सकते हो जो डेवलपमेंट पहले होती थी उसके जो इम्पैक्ट होते थे इन्वायरमेंट पे, वो इन्वायरमेंट पे इम्पैक्ट को फिर से रिवर्स नहीं किया जा सकता है, या बायोडाइवर्सिटी जो लॉस होते थे उसको भी रिवर्स नहीं किया जा सकता है, कल्चरल जो इम्पैक्ट होते थे ट्राइबल पॉपुलेशन को, इसको भी हम रिवर्स नहीं कर सकते हैं। तो इन सब चीज़ों को रिवर्स नहीं कर सकते हैं तो क्यों ना हम पहले से प्लान कर लें कि जो हमारी एडवर्स इफेक्ट हो ही ना, एडवर्स इम्पैक्ट हो ही ना जो हमारी आ, जो हमारी डेवलपमेंट प्लान है उसका। तो इसी को प्रिंसिपल ध्यान रखते हुए दोस्तों यहाँ पे जो किसी भी डेवलपमेंट प्रोजेक्ट को लाने से पहले, डिसीजन लेने से पहले यहाँ पे उसको आइडेंटिफाई किया जाता है कि वहाँ की इन्वायरमेंट पे क्या इफेक्ट होगी, सोसाइटी पे, सोसाइटी का मतलब वहाँ की कल्चर, ट्राइबल पॉपुलेशन है तो वहाँ की कल्चर पे क्या इफेक्ट होगी, और ये हमारी ओवरऑल हमारी वहाँ के डेवलपमेंट को बढ़ाएगा कि नहीं, इन सब चीज़ों को पहले से असेसमेंट कर लेते हैं Environmental impact assessment के अंतर्गत। देखो EIA की हिस्ट्री आप इंडिया में देखोगे तो 1976 से 77 में आप देखोगे तो रिवर वैली जो प्रोजेक्ट इंडिया में इंप्लीमेंट किए जाते थे उसको भी वहाँ पे इन्वायरमेंटल को पर्सपेक्टिव मान के भी वहाँ पे एनालिसिस किया जाता था। और 1994 में आप देखोगे, 1994 में गवर्नमेंट ने नोटिफाई किया किया था EIA को अंडर एनवायरनमेंट प्रोटेक्शन एक्ट 1986 में। इसके बाद यहाँ पे मैंडेटरी कर दिया गया था कि डेवलपमेंट जो प्रोजेक्ट आएंगे लगभग में 30 जो कैटेगरी थी उसमें से आप देखोगे कहीं पे यदि केमिकल से रिलेटेड यदि इंडस्ट्रीज लगानी हो या न्यूक्लियर से रिलेटेड एनर्जी लगानी हो या डैम वाली प्रोजेक्ट, ये सब जो प्रोजेक्ट थी या कोई भी बड़े इंडस्ट्रीज को सेटअप करना हो उसको मैंडेटरी कर दिया गया था कि वहाँ पे इन्वायरमेंट को क्लियरेंस लेना पड़ेगा और इन्वायरमेंट जो क्लियरेंस देगा वो हमारी ministry of environment and forest जो डिपार्टमेंट है वो इन्वायरमेंट से क्लियरेंस देगा कि उस प्रोजेक्ट को वहाँ पे इम्प्लीमेंट करना है कि नहीं। तो यहाँ पे 1994 में गवर्नमेंट ने नोटिफाई किया था, EIA को मैंडेटरी बना दिया था और उसके अंतर्गत 30 मेजर प्रोजेक्ट थे। अभी आपको लगभग में आ, बहुत सारे कैटेगरीज में इन्वायरमेंट क्लियरेंस लेनी पड़ती है गवर्नमेंट के गवर्नमेंट से।
दोस्तों इसमें फोर मेजर स्टेजेज हुआ करते हैं इन्वायरमेंट क्लियरेंस देने के लिए गवर्नमेंट द्वारा। उसमें आप देखोगे तो स्क्रीनिंग, स्क्रीनिंग पहला स्टेप है, यानी कि कोई भी प्रोजेक्ट यदि इंप्लीमेंट किया जा रहा है, मान लो इंडस्ट्री का सेटअप ही करना हो तो गवर्नमेंट के पास जाएगी तो वो देखेगी सबसे पहले कि क्या ये इंडस्ट्रीज को इन्वायरमेंट क्लियरेंस की ज़रूरत है कि नहीं। यदि इन्वायरमेंट क्लियरेंस की ज़रूरत है तो नेक्स्ट स्टेप में जाएगी, यदि नहीं है तो उसको क्लियरेंस वहीं पे दे दिया जाएगा, स्क्रीनिंग में ही छाड़ दिया जाएगा कि ये हमारी इंडस्ट्री इन्वायरमेंट फ्रेंडली है, इसलिए इसको इन्वायरमेंट क्लियरेंस की ज़रूरत नहीं है। तो स्क्रीनिंग पहला स्टेज है। स्कोपिंग में उसका स्कोप देखेंगे कि क्या-क्या वहाँ पे एडवर्स इफेक्ट आएगा, उसको हम लोग डिटेल में देखेंगे। फिर पब्लिक हियरिंग होती है, यहाँ पे पब्लिक पार्टिसिपेशन भी देखने को मिलता है। फिर पब्लिक अप्रेजल भी ले जाएंगे। तो यहाँ पे मेन आप देख सकते हो पब्लिक की हियरिंग भी की जाती है, पब्लिक का यहाँ पे, आ, जो पब्लिक का जो एस्पेक्ट है उसको भी यहाँ पे इन्वायरमेंट क्लियरेंस में लिया जाता है। इसलिए आप देखोगे कि बहुत सारे जो रिवर डैम प्रोजेक्ट थे उसमें बहुत ज़्यादा यहाँ पे पब्लिक का आ, आपको स्ट्राइक या बहुत ज़्यादा अपोजिशन अपोजिशन देखने को मिलता था पब्लिक का, क्योंकि इन्वायरमेंट क्लियरेंस में पब्लिक हियरिंग भी यहाँ पे मैंडेटरी कर दी गई थी। और स्कोपिंग में देखोगे दोस्तों तो यहाँ पे फोर स्टेप, यानी कोई भी प्रोजेक्ट है उसके फोर कंपोनेंट, यानी प्रोजेक्ट को एनालिसिस करने के लिए मान लो स्क्रीनिंग में हमारे प्रोजेक्ट आ गए कि इन्वायरमेंट क्लियरेंस की ज़रूरत है, तो इन्वायरमेंट क्लियरेंस की ज़रूरत है तो उस प्रोजेक्ट में क्या एनालिसिस करेंगे, तो उसके फोर मेजर यहाँ पे कंपोनेंट आपको देखने को मिलेंगे। आई थिंक यहाँ पे फाइव मेजर कंपोनेंट देखने को मिलेंगे। सबसे पहले यहाँ पे एटमॉस्फेरिक एटमॉस्फेरिक असेसमेंट। देखो कोई भी प्रोजेक्ट है उसमें आप देखोगे एटमॉस्फेरिक असेसमेंट में क्या देखेंगे, मान लो आ, मान लो एक बड़ी सी स्टील प्लांट लगानी है कहाँ पे, झारखंड वाले एरिया में। तो झारखंड वाले एरिया में आप पहले देखोगे स्टील प्लांट लगाने से पहले कि वहाँ की एटमॉस्फेरिक कंडीशन कैसी है, यानी कि वहाँ पे एयर की टेम्परेचर कितनी हो रहती है जनरली, या वहाँ पे एयर में सी ओ टू की मात्रा कितनी है, एयर पोल्यूशन कितनी है, या एयर की वहाँ पे जो मूवमेंट में डायरेक्शन कितनी कैसी होती है, या वहाँ की स्पीड कैसी होती है, सब कुछ वहाँ पे असेसमेंट किया जाता है। और उसके बाद यहाँ पे हाइपोथेटिकली पोटेंशियल देखा जाएगा कि इंडस्ट्री जब सेटअप होगी तो वहाँ पे कितने ज़्यादा डिस्चार्ज होंगी, एयर को कितना पोल्यूट करेगी, उसके बाद सी ओ टू का कंटेंट क्या होगा, वहाँ पे एयर पोल्यूशन में अदर जो कंपोनेंट है उसकी कंपोनेंट क्या होंगे, वहाँ के एयर की स्पीड कितनी होगी, वहाँ के टेम्परेचर कितनी होगा, ये सारी चीज़ों को असेसमेंट किया जाता है एटमॉस्फेरिक असेसमेंट में। तो इसमें आप देखोगे नेगेटिव साइड, पहले तो क्या था, पहले से पहले क्या वहाँ पे एटमॉस्फेरिक कंडीशन थे, फिर इम्प्लीमेंट करने के बाद क्या होगी और उसकी एडवर्स यदि इम्पैक्ट हो रहा है तो क्या अल्टरनेटिव हो सकते हैं उसको एडवर्स इम्पैक्ट को मिनिमाइज करने के लिए, एटमॉस्फेरिक जो पोल्यूशन है उसको कम करने के लिए, उस अल्टरनेटिव में भी बेस्ट अल्टरनेटिव को सजेस्ट करना, यदि वहाँ पे इंडस्ट्री सेटअप होंगे तो इस अल्टरनेटिव को आपको इम्प्लीमेंट करना पड़ेगा जो प्रोजेक्ट वहाँ पे लगाएगा। ठीक है, तो एटमॉस्फेरिक असेसमेंट में क्या देखा जाता था, पहले से क्या एटमॉस्फेरिक कंडीशन थी और वहाँ पे कितनी इम्पैक्ट पड़ेगी और उस इम्पैक्ट को दूर करने के लिए क्या हमारे पास अल्टरनेटिव है, इस अल्टरनेटिव में बेस्ट अल्टरनेटिव को आपको इम्प्लीमेंट करना है, ये हमारी फर्स्ट कंपोनेंट में की जाएगी।
दूसरी कंपोनेंट दोस्तों यहाँ पे हाइड्रोस्फेरिक असेसमेंट में वहाँ पे वाटर को एसेस किया जाएगा, यानी कि अभी वहाँ पे रिवर या ग्राउंड वाटर या सरफेस वाटर है तो उस वाटर में जो वाटर की क्वालिटी कैसी है, मान लो वाटर में क्या क्या कंपोजिशन है अभी, और वहाँ पे यदि इंडस्ट्रीज़ का सेटअप होगा या प्रोजेक्ट लगेंगे उसके बाद वहाँ पे जो वेस्ट जनरेट होंगे उस वेस्ट जनरेट होने से वहाँ के सरफेस वाटर में क्या इफेक्ट पड़ेगा, ग्राउंड वाटर में क्या इफेक्ट पड़ेगा, इन सारी चीज़ों को एसेस किया जाएगा। उसके बाद यहाँ पे मान लो एडवर्स इफेक्ट पड़ रहा है तो उसके लिए अल्टरनेटिव भी बताए जाएंगे कि आपको ये करने पड़ेंगे सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट के लिए, सरफेस वाटर को मैनेज करने के लिए, और इसके वजह से इस अल्टरनेटिव को आपको इम्प्लीमेंट करना है जिससे कि मिनिमम एडवर्स इफेक्ट करेगा वहाँ की हाइड्रोस्फीयर जो इन्वायरमेंट है उस पर। तो इस पर हमारी दूसरी कंपोनेंट में आ गया। तीसरी कंपोनेंट में वहाँ पे फ्लोरा और फाउना, यानी कि वहाँ पे मान लो कोई एनिमल्स हैं या प्लांट्स हैं, तो एनिमल और प्लांट प्लांट्स है, वेजिटेशन है, बायोस्फीयर है, उस पर अभी वहाँ पे बायोडाइवर्सिटी कितनी है, कौन-कौन से वहाँ पे एनिमल्स है, फौना है, कौन-कौन से नेचुरल वेजिटेशन है, और उसके बाद क्या इम्पैक्ट पड़ेगा। मान लो यहाँ पे फ्लाई एश जनरेट हो रहा है, फ्लाई एश से वहाँ पे जो नेचुरल वेजिटेशन में क्या इम्पैक्ट पड़ेगा, वो सब चीज़ों को एनालिसिस करके उसको मिनिमाइज करने की अल्टरनेटिव यहाँ पे दिखाए जाते हैं इस कंपोनेंट में। फिर हमारा लैंड एंड सॉइल असेसमेंट, वहाँ की सॉइल के कंपोजिशन क्या है, सॉइल की प्रॉपर्टीज़ क्या है, अभी सॉइल की प्रोडक्टिविटी क्या है, सॉइल में क्या क्या केमिकल कंपोजिशन है, और वहाँ पे इंडस्ट्री यदि सेटअप होगा तो केमिकल कंपोजिशन, फिजिकल कैरेक्टरिस्टिक में क्या क्या चेंजेज हो सकते हैं, सॉइल पोल्यूशन हो सकते हैं, उसको कैसे मिनिमाइज किया जाता है, इन सब चीज़ों को इस कंपोनेंट में इन्वायरमेंट क्लियरेंस देने से पहले असेसमेंट किया जाता है। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पे ऐसा नहीं है कि आप सिर्फ लैंड सॉइल को एसेस करोगे, फ्लोरा फाउना के असेसमेंट करोगे, हाइड्रोस्फीयर के एटमॉस्फेरिक को असेसमेंट करोगे, इसके अलावा सोशियो इकोनॉमिक जो कंसीक्वेंस है उसको भी यहाँ पे असेसमेंट किया जाता है। मान लो वहाँ पे कोई इंडस्ट्रीज की सेटअप हो रही है किसी भी एरिया में, तो वहाँ पे मान लो जो पहले की जो पॉपुलेशन है उसकी कल्चर पे ज़्यादा इफेक्ट नहीं हो रहा, मान लो वहाँ बाहर से लोग आएंगे तो कल्चर पे एडवर्स इफेक्ट पड़ेगा, या वहाँ की जो लैंग्वेज है मान लो बहुत कम बोलने वाले लैंग्वेज है और इंडस्ट्री की सेटअप हो जाएंगी तो लैंग्वेज विलुप्त हो सकती है, उस पर यदि ऐसा कुछ इम्पैक्ट पड़ेगा तो उसको भी एनालिसिस की जाएगी। या वहाँ की सोसाइटी है, वहाँ की सोसाइटी है जो लोकल पीपल है वो किसी पर्टिकुलर बिजनेस में इन्वॉल्व हैं, और यदि इंडस्ट्री की सेटअप होती है, पॉपुलेशन किसी हमारे प्रोजेक्ट की सेटअप होती है, तो उनकी जो पर्टिकुलर बिजनेस है क्या उस पर एडवर्स इफेक्ट करेगा करेगा या उस पर पॉजिटिव इम्पैक्ट आएंगे। ठीक है, यदि एडवर्स इम्पैक्ट पड़ेगा तो उसको कैसे मिनिमाइज किया जा सकते हैं, वहाँ के कल्चर पे, वहाँ के लैंग्वेज पे कैसे इम्पैक्ट मिनिमाइज किए जा सकते हैं, इन सब चीज़ों को इन्वायरमेंट क्लियरेंस में यहाँ पे अल्टरनेटिव अल्टरनेटिव दिए जाएंगे और उसके जो एडवर्स इफेक्ट है उसको यहाँ पे मिनिमाइज करने की कोशिश की जाएगी इन सारे स्टेप में। तो हमारी कंपोनेंट ऑफ EIA हो गया, और इसके थ्रू हम किसी प्रोजेक्ट को इम्प्लीमेंट करने से पहले या डिसीजन लेने से पहले ही सारे चीज़ असेसमेंट की जाती है Environmental impact assessment पे।
तो ये हमारा दोस्तों हो गया principle of environmental impact assessment and environment management के अंतर्गत। तो आज की इस वीडियो में बस इतना ही दोस्तों। I hope जो हम लोग डिस्कस किए हैं आपको यहाँ पे कुछ नया सीखने को मिला होगा। तो आज के लिए बस इतना ही। Thank you for watching. मिलते हैं अगले वीडियो में नए टॉपिक के साथ। Thank you.